प्रोनिंग क्या है? क्या इससे ऑक्सिजन लेवल बढ़ता है? किस तरह कुरोना महामारी में आप घर पर ऑक्सिजन लेवल बढ़ा सकते हैं? इसके लिए प्रोनिंग किरिया कितनी कारगार है? इसके लिए अलवर के रहनी कस्बे में सीनियर स्कूल के ग्राउंड में उपखंड परशासन वे चिकिस्सा एम स्वास्ते विभाग रहनी द्वारा नवचार करते हुए एक केम्प का आयुजन किया इस केम्प में जिला परिशत सीयो जसमी सिंग संधू सहीत उपखंड परशासन वे पंचायत इस्तर पर गठित क्रोना कोर कमेटी के अध्यक्षों वे पंचायत प्रारंबिक शिक्षा अधिकारियों को सेल्फ प्रोनिंग पदती का प्रेशिक्षन दिया गया बीडियो रमेश्चंद मिर्णा ने बताया कि गरामिन शेतरों में होम आईसूलेशन में रहने वाले क्रोना पोजेटिव मरीजों का उक्सीजन लेवल कम होने पर उन्हें कोई प्रात्मिक रिलिफ देने वे सेल्फ प्रोनिंग पदती से उक्सीजन लेवल बढ़ाने के ल को स्दद से कोरोना पोजेटिव रोगयों को सेल्फ प्रोनिंग के द्वारा ऑक्सीजन लेवल बढ़ाने का तरीका समझाएंगे जिससे कोरोना पोजेटिव का उक्सीजन लेवल बना रहे वर्तमान में कुरोना पोजेटिव को सबसे ज़्यादा समस्या सांस लेने में आ रही है ऐसे मरीजों के लिए प्रोनिंग पदती जीवन दाइनी होती जा रही है करकमे सीओ जिलपरिशद अलवर जसमी सिंग संदूर ट्रेनी आईएस धीरजवे रेनी एशडियम इसने लता हरिसाइद बीडियो रमेश्चंद मीना और बीसी एमो सुगंचंद मीना दी मुझूद रहे से दस परशंद पर अक्सिजन लेवल हम बढ़वा सकते हैं अब इनफ पहल प्रोनिंग टेक्नीक के अनुसार जो इनना प्रिस्रिक्शन प्रोग्राम रखा और बीसी एमो साब ने जो अच्छा प्रिस्रिक्शन दिया है वो पियोस को दिया जो कोर कमेटी मेंबर्स के अध से लिके जाएंगे जैसे कि आप जानते हैं कोविट पेशेंट्स में जो माइल्ड और मॉडर्ड इवन सीवियर पेशेंट्स में विद वेंटिलेशन इंटर्पिटेंड वेंटिलेशन में भी इसकी बहुत अच्छी रिजल्ट्स पाएगे हैं तो प्रोनिंग पोजीशन अच्छी जिसकी प्रक्रियाज यहां सिखाएगी है यह बहुत ही उप्योगी होगी और मुझे आशा है कि इस अभी नव परियाज से बागी पंचाए समितित और व्लॉक्स भी इसी पहल को आगे बढ़ाएंगी जान्यवाद्ट